हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। The Indian Express newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज डेट है 24 April 2022। तो जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होगी इंडियन एक्सप्रेस में वो हम कवर करेंगे इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर साहब की एक विजिट होने वाली है जम्मू एंड कश्मीर में, और इस विजिट के अपने मायने होंगे। इसको लेकर थोड़ा सा पढ़ते हैं क्यों इंपॉर्टेंस इस विजिट की, और ये विजिट का जो टाइमिंग है या जो डेट चुनी गई ये अपने आप में कैसे यूनिक है। तो प्राइम मिनिस्टर साहब की जो विजिट होगी ये होगी पल्ली विलेज, जो कि सांबा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, काफ़ी क्लोज है पाकिस्तान के। और इसके अलावा आर्टिकल 370 को अब्रोगेट करने के बाद पहली बार ये उनकी विजिट होगी। इसके अलावा उनके साथ यूएई के टॉप जो लीडर होंगे, बिजनेस लीडर्स, और क्योंकि यूएई ने अनाउंसमेंट किया कि वेरियस इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट को लेकर वो काम करेंगे जम्मू एंड कश्मीर में। इसके अलावा आज क्योंकि नेशनल पंचायती राज डे है तो बहुत सारे लोकल बॉडीज़ के जो मेंबर्स हैं वो भी इसके अंदर पार्टिसिपेशन करेंगे। और इसके अलावा 2019 के बाद इस विजिट में बहुत सारे प्रोजेक्ट को इनॉग्रेशन किया जाएगा और फाउंडेशन स्टोन रखी जाएगी जम्मू एंड कश्मीर के पर्सपेक्टिव से। ठीक है, तो ये एक बहुत बेसिक सी लेकिन इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। जहाँ तक पंचायती राज कानून के बारे में या पंचायती राज एक्ट के बारे में बात करते हैं तो भारत के संविधान में 73 और 74 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उनकी एक इम्पोर्टेंस। और जैसे इसके बाद इलेवेंथ और ट्वेल्थ शेड्यूल इंक्लूड करेगी, इलेवेंथ में 29 सब्जेक्ट आते हैं, ट्वेल्थ के अंदर 18 सब्जेक्ट आते हैं। ये छोटी छोटी बेसिक इन्फॉर्मेशन हमें पता होनी चाहिए। इसके बाद राइट हैंड साइड एक न्यूज़ आपको नजर आएगी और ये है टैक्सेशन को लेकर, जीएसटी को लेकर डिबेट किया गया है, जीएसटी को लेकर डिस्कशन किया गया है कि कुछ प्रोडक्ट के जो जो स्लैब्स है वो चेंज किए गए हैं। जीएसटी काउंसिल ने डिसीजन लिया कि 143 आइटम्स जो है उसको इंक्रीज़ किया जाएगा, उनमें से 92% आइटम्स को 18% टैक्स से 28% टैक्स के अंदर इंक्लूड कर दिया जाएगा, जिसमें परफ्यूम से लेकर चॉकलेट बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड होगी। और जिसमें power bank, watches, suitcase, hand bag, perfume, deodorant, colour TV, सारी चीज़ें इंक्लूड होने वाली है। लेकिन क्या क्या इंक्लूड होगा ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है जीएसटी और जीएसटी काउंसिल। तो इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा डिस्कशन करूंगा कि जीएसटी है क्या और जीएसटी काउंसिल बेसिकली क्या होती है। तो भारत में जीएसटी का जो प्रोसीजर है 2006 में शुरू हुआ कि भाई हमें जीएसटी बनाना, यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर ने बजट के दौरान कहा, तब ये आइडिया था कि एक April 2010 तक लॉन्च कर दिया जाएगा। लेकिन फिर बहुत सारे कंसल्टेशन हुए और फाइनली 101 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू भारत में जीएसटी को लागू किया गया। कब? 1 जुलाई 2017 को। ठीक है, 1 जुलाई 2017 को ये लागू कर दिया गया। ये देश के सभी राज्यों यूटी के अंदर लागू है, तो इसके बारे में बताया गया। अब बात करते हैं कि ये गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स या जीएसटी का मतलब क्या है। आर्टिकल 366 12 ए के अंदर ये मेंशन किया गया है।
कि गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स का मतलब है supply of goods and services और both except taxes on the supply of the alcoholic liquor for human consumption, यानी alcoholic liquor for human consumption अभी भी जीएसटी के रडार से बाहर है। अब गुड्स क्या होती है, सर्विसेज क्या होती है, स्टेट क्या होती है, इसके बारे में डेफिनेशन दी गई अलग अलग चीज़ों के अंदर। आर्टिकल थ्री डबल सिक्स में, article three six three double six twenty six A के अंदर, ट्वेंटी सिक्स बी के अंदर, ठीक है। इसके अलावा जब गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स यानी जीएसटी को बनाया जा रहा था तब बहुत सारी कंट्रीज़ के जो वेट यानी वैल्यू एडेड टैक्सेस आज भी राज्यों के अंदर कुछ एरियाज़ के अंदर वेट लागू है, क्योंकि जीएसटी कई सारे आइटम्स में उसमें इंक्लूड नहीं है। तो यूरोपियन यूनियन, ऑस्ट्रेलिया, मलेशिया, बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ कंसल्टेशन किया गया, उनके वेट जीएसटी को ऑब्जर्व किया गया और उसके बाद फाइनली जो है जीएसटी इंक्लूड किया गया। और इसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल 246 ए, आर्टिकल 269 ए। और इसमें एक टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, कंपनसेशन के बारे में डिस्कशन करता है। जीएसटी के अंदर एक क्लोज है जिसमें मेंशन किया गया है कि अगर राज्य सरकारों को जीएसटी लागू होने की वजह से कोई रेवेन्यू में नुकसान होता है तो क्लोज 19 ये बात करता है कि पाँच साल तक कंपनसेट करेगा सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। अभी भी कुछ चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड नहीं है, जैसे पेट्रोलियम क्रूड है, हाई स्पीड डीजल है, मोटर स्पिरिट है, जैसे जिसको पेट्रोल बोला जाता है, natural gas, aviation turbine fuel, ये अभी भी इंक्लूड नहीं है जीएसटी के अंदर। यहाँ पर बताया गया कि सेंटर टैक्स, स्टेट टैक्स, ये जो बहुत सारी लंबी चौड़ी लिस्ट दी गई है, ये अब इनको मिलाकर जीएसटी बनाया गया। अगर आप मेन मेन टैक्सेस के बारे में बात करेंगे तो सेंट्रल लेवीज जो है वो जिसमें custom duty, excise duty, central sales tax, service tax ये इंक्लूड थे। और स्टेट की बात करते हैं तो VAT, luxury tax, electricity tax, entertainment tax, entry tax and octroi ये इंक्लूड हो गए हैं। और जीएसटी को बना दिया, जीएसटी में सब टाइप होते हैं कि सेंट्रल जीएसटी हो गया, स्टेट जीएसटी या यूटी जीएसटी या इंटर स्टेट जीएसटी। क्या क्या चीज़ें अभी भी इंक्लूड नहीं है? अल्कोहल फॉर ह्यूमन कंजप्शन ये इंक्लूड नहीं है। फाइव पेट्रोलियम प्रोडक्ट जिसमें crude oil, diesel, petrol, natural gas और एटीएफ यानी एविएशन टर्बाइन फ्यूल या एयरप्लेन सेक्टर के अंदर जो फ्यूल इस्तेमाल होता है वो अभी भी इंक्लूड नहीं है। टोबैको इसके अंदर इंक्लूड नहीं है। एंटरटेनमेंट टैक्स जो कि लोकल बॉडीज़ के द्वारा लेवी किया जाता है वो इंक्लूड नहीं है। अब बात करते हैं जीएसटी काउंसिल की। भारत के संविधान में आर्टिकल 279 ए को इंसर्ट किया गया और इसके बाद इसमें बताया गया कि जीएसटी काउंसिल होगी जिसको चेयर करेंगे union finance minister, vice chairman होंगे जो अलग अलग राज्यों में से कोई एक चुना जाएगा और इसमें मेंबर में मिनिस्टर ऑफ स्टेट फाइनेंस, यानी कभी कभी आपने देखा होगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट में यूनियन एक होता है union minister, union cabinet minister, एक होता है minister of state. Cabinet ministry होती है बड़ी ministry, for example finance, home, तो उसको असिस्ट करने के लिए कुछ स्टेट मिनिस्टर भी उस पर अटैच किए जाते हैं, उसको बोला जाता है मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट, ठीक है। Finance state in the sense कि राज्यों के नहीं बल्कि ये सेंटर के मिनिस्टर होंगे, बट उनको असिस्ट करने के लिए कैबिनेट मिनिस्टर को ये एक बोल सकते हैं, आप इनको सबऑर्डिनेट भी बोल सकते हैं जो कैबिनेट मिनिस्टर के, और उसी को क्योंकि मिनिस्ट्री में बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं और उनमें से कुछ डिपार्टमेंट इनको अलॉट किए जाते हैं। इसके अलावा minister of finance and taxation of each state participate करते हैं। कोरम होता है पचास परसेंट का कि भाई मीटिंग करनी तो पचास परसेंट जो मेंबर उसमें पार्टिसिपेशन होना चाहिए। राज्यों का वेटेज है दो तिहाई और सेंटर का वेटेज है एक तिहाई। जो भी डिसीजन लिए जाएंगे सेवेंटी फाइव परसेंट मेजोरिटी से लेंगे। काउंसिल जो होगी जीएसटी, ये कानून के अंदर बदलाव कर सकते हैं, रूल्स के अंदर बदलाव कर सकते हैं, रेट्स के अंदर बदलाव कर सकते हैं। ठीक है, ये कुछ चीज़ें हैं। और जीएसटी में जो स्लैब्स होती है पाँच percent, twelve percent, eighteen percent और ट्वेंटी एट परसेंट होती है। बहुत सारी चीज़ें अभी भी एग्जाम्प्टेड यानी जीरो परसेंट जिस पर टैक्स लगता है। ठीक है, क्या क्या डिसीजन हुए अब तक वो इंपॉर्टेंट नहीं है, बेसिक इन्फॉर्मेशन। इसके बाद बात करेंगे इंडिया और जापान के बीच में एक प्रोजेक्ट है बुलेट ट्रेन को लेकर, जो कि अहमदाबाद से मुंबई का बीच में एक प्रोजेक्ट है। इसको लेकर जापान के एम्बेसडर ने हमारे यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर को लिखा है कि इनकम टैक्स की वजह से इसमें डिस्टर्बेंस क्रिएट हो रहा है। ये प्रोजेक्ट ऑलरेडी काफ़ी डिले है और इसे माना जाता है कि लैंड एक्विजिशन को लेकर और महाराष्ट्र गवर्नमेंट पर काफ़ी एलिगेशन लगते हैं कि उसने पॉजिटिवली या एक तरीके से कॉन्फिडेंटली इसके अंदर कोऑपरेशन नहीं कर रही है। इसके अलावा Mumbai Ahmedabad high speed rail में जो इनकम टैक्स प्रोविजंस है उसको लेकर ये बताया गया कि कुछ इश्यूज़ है और ये नेगेटिवली इम्पैक्ट कर रही है इस प्रोजेक्ट को, बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट को, और इसमें और ज़्यादा डिले हो सकता है। तो इसको लेकर जापान के एम्बेसडर ने एक तरीके से वार्निंग करी है कि अगर इसमें इस तरह के इश्यूज़ को, इनकम टैक्स के इश्यूज़ को सॉर्ट आउट नहीं किया गया तो ये भारत और जापान के बीच में जो बुलेट ट्रेन का प्रोजेक्ट है इसको कहीं ना कहीं नेगेटिवली इम्पैक्ट करेगा। ये जानकारी यहाँ पर दी गई है। इसके बाद पेज नंबर नौ जो गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स का आता है, इसमें दो इंपॉर्टेंट टॉपिक हमें डिस्कस करने हैं। दोनों इंटरनेशनल रिलेशन से ही है लेकिन इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले यहाँ पर यूएसए की तरफ से एक स्टेटमेंट आती है कि वो नहीं चाहते कि भारत बहुत ज़्यादा डिपेंड करे रशिया पर डिफेंस को लेकर। और मैं आपको कुछ चीज़ें समझाता हूँ। भारत अपनी डिफेंस जितने भी प्रोक्योरमेंट है हम लोग इंपोर्ट करते हैं उसमें लगभग सिक्सटी परसेंट, ये नंबर अप डाउन हो सकता है, लगभग सिक्सटी परसेंट हम लोग इंपोर्ट करते हैं रशिया से। यूएस ये चाहता है कि भाई ये रशिया पर डिपेंडेंसी कम करे और इनडायरेक्टली वो ये भी चाहते हैं कि भाई वो यूएसए के साथ डिफेंस डील जो है वो और ज़्यादा करे। ठीक है, तो ये एक उनका एक पर्पज़ उसी के बारे में बताया कि हम नहीं चाहते कि रशिया पर डिपेंड करे। भारत ने जब से भारत से जब सवाल पूछा गया था कि आपका डिपेंडेंसी को लेकर क्या कहना है, तो भारत ने बोला था कि as compare to Russia US के जो वेपन है काफ़ी कॉस्टली पड़ते हैं। ये एक रीजन है दोनों के बीच में। हालांकि भारत और यूएस के रिलेशन भी अच्छे खासे हैं और इम्प्रूवमेंट जो है वो हुआ है। इसके अलावा रशिया के बारे में रशिया ने एक लेटर लिखा है या रशिया ने भारत से मेडिकल इक्विपमेंट को लेकर जो है वो रिक्वायरमेंट करी है।
रशिया पर वेस्टर्न कंट्री जिसमें यूएस और उनके अलायंस, यूरोपियन यूनियन के अलायंस है, उनके साथ जो प्रतिबंध है उसके बाद रशिया ये चाहता है कि जितने भी मेडिकल इक्विपमेंट है, जो मेजर मेडिकल इक्विपमेंट है, उसको लेकर इंडिया उनको मदद करे, जिसमें एक तरीके से अगर आप देखेंगे एक्सरे मशीन बेसिक जो होते हैं, ईसीजी, एमआरआई मशीन, इस तरह के सर्जिकल नीडल से लेकर और अलग अलग इश्यूज़ को लेकर मेडिकल पर्सपेक्टिव में भारत उनकी मदद करे। हालांकि ये बताया गया कि यूरोपियन यूनियन और यूएस से एस्टिमेटेड 1.6 बिलियन डॉलर की मेडिकल इक्विपमेंट रशिया खरीदता था, लेकिन हालांकि अभी भी प्रतिबंध जो है सैंक्शन मेडिकल इक्विपमेंट पर नहीं है, लेकिन इनमें बहुत सारे इश्यूज है, हर्डल्स, जिसकी वजह से खरीद पाना या ट्रेड कर पाना इतना आसान नहीं है। दूसरा ये बताया गया कि इंडिया एक मेजर हब है फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के अंदर, तो ये गेम चेंजर हो सकता है। और बहुत सारे इंडियन मेडिकल एसोसिएशन भी ये कहता है कि आने वाले टाइम में रशिया में रशिया और इंडिया के बीच में मेडिकल इक्विपमेंट को लेकर काफ़ी ट्रेड हो सकता है। 2020 में इंडिया और रशिया के बीच में इस तरह का एक एग्रीमेंट भी हुआ था, तो ह्यूज पोटेंशियल है। इसके अलावा रूपी रूबल एक्सचेंज रेट के थ्रू भी ट्रेड किया जा सकता है, जिसमें जो वेस्टर्न कंट्री ने डॉलर के थ्रू जो ट्रेड होता है उसमें जो सैंक्शन लगाया है उससे भी बचा जा सकता है। यूएसए लगातार प्रेशर क्रिएट करता है कि डॉलर रशिया के बीच में, रशिया और इंडिया के बीच में या रूबल और रुपये के अंदर ट्रेड नहीं होना चाहिए। अभी तक ट्रेड जो है वो डोमिनेटेड होता है डॉलर के अंदर। अगर रूबल की डिमांड बढ़ती है तो उससे क्या होता है, रूबल की जो वैल्यू है करेंसी की वो भी कहीं ना कहीं इंक्रीज होती है। अगर किसी करेंसी की वैल्यू या किसी की डिमांड इंक्रीज हो जाती है तो उसकी वैल्यू भी अपने आप में इंक्रीज होनी शुरू हो जाती है। तो यूएस से यही एक कंसर्न है। जैसे आपको पता होगा जब रशिया और यूएस के बीच में, सॉरी, जब यूक्रेन का इन्वेजन शुरू किया था रशिया ने, तब इनकी करेंसी रूबल की वैल्यू काफ़ी कम हो गई थी। बाद में इनकी इन्होंने बहुत सारी कंडीशन लगा दी कि ट्रेड करना तो रूबल के अंदर करो। उसके बाद इनकी करेंसी जो है वो धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट होना शुरू हुई और उसी के बारे में यहाँ पर भी कंसल्टेशन किया गया कि भाई आ, ये नहीं चाहते, लेकिन भारत अल्टरनेट पर बात कर रहा है कि रूपी रूबल को लेकर कंसल्टेशन करें। रिसेंट में आपने पढ़ा कल कल के द हिंदू के एडिटोरियल में भी आया है कि भारत के प्राइम मिनिस्टर साहब ने, जो former prime minister sorry Manmohan Singh ji ने, उन्होंने एक लेटर लिखा है सरकार को कि ठीक है आप बातचीत करिए, कंसल्टेशन करिए, बट आपको ये नहीं ये नहीं करना है कि भाई आप डॉलर को ही अंडरमाइन कर दो, ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं है। आने वाले टाइम में भी डॉलर जो है वो एक लीडिंग करेंसी बनी रहेगी। इसके बाद पेज नंबर 11 पर जो लास्ट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आप देखेंगे, लास्ट कुछ वर्ड्स के अंदर हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने कुछ इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दी है, कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताई है, उनके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे ब्रीफ में, लेकिन इंपॉर्टेंट जो टू द पॉइंट बातें हैं। सबसे पहले उन्होंने बताया कि जुडिशरी का फंक्शन ही है सबसे पहले यही कि एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव एक्सेस पावर इस्तेमाल न करें, यानी जो उनके बियॉन्ड होती है कि मान लेते हैं कि लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव को जो पावर ही नहीं उसका इस्तेमाल करें, ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कोर्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इसके अलावा कुछ मेन मेन उन्होंने बातें बोली। पहली बात तो बताया कि जो नंबर ऑफ अपॉइंटमेंट है उन्होंने रिकमेंडेशन किया, जो कोलेजियम सिस्टम है जो उनको जो इसको हेड करते हैं सुप्रीम कोर्ट में, 180 रिकमेंडेशन करी हाई कोर्ट में, जिसमें 126 अपॉइंटमेंट हो चुकी है। और अभी भी हाई कोर्ट के अंदर अगर आप देखेंगे अराउंड थ्री थ्री डबल एट वैक्सीन नहीं वैकेंसीज जो है पेंडिंग है, उसको लेकर लेकर उन्होंने रिकमेंडेशन करी है। इंश्योर किया जाए कि देश के अंदर जुडिशरी इंश्योर करे कि लोगों का फेथ बना रहे, इसके लिए ज़रूरी है कि वैकेंसीज़ को जल्दी फिल आउट किया जाए। कोलेजियम सिस्टम की जो रिकमेंडेशन है उस पर गवर्नमेंट जो है वो जल्दी ध्यान दे और वैकेंसीज़ को फिल किया जाए। इसके अलावा हमें हमारी कॉन्स्टिट्यूशन ने एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है कि हमें बैलेंस क्रिएट करना है, चाहे वो लेजिस्लेटिव हो या एग्जीक्यूटिव हो या फिर जुडिशरी हो। इसके अलावा ये हमेशा बोलते हैं कि हमें भारत के अंदर क्योंकि रोल चेंज हो रहा है अलग अलग लेवल पर जुडिशरी का भी, इंडिया में जो जुडिशियल सिस्टम है इसको इंडिजनाइजेशन करने की रिक्वायरमेंट है। इंडियन जुडिशियल सिस्टम को अगर आप इंडियनाइजेशन करेंगे, यानी भारतीयों के लिए भारतीयों कॉमन व्यक्ति भी जुडिशियल प्रोसेस को समझ पाए, ये बहुत हेल्प करेगा उनको। और लैंग्वेज बैरियर को हटाए जाने चाहिए कि केवल आप इंग्लिश में ही एक तरीके से डिबेट करेंगे यहाँ पर, वो सारी चीज़ें अगर होगी तो ये गेम चेंजर हो सकता है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी इनोवेशन का और इसके अलावा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इस तरह के जो एडवांसमेंट है इनका इस्तेमाल आपको जुडिशरी के अंदर भी करना होगा ताकि एक इम्प्रूवमेंट, एक नई तरीके से जुडिशियल पर्सपेक्टिव में चेंजेस हो। इसके अलावा अगर आप इकोनॉमी सेक्शन के अंदर देखेंगे कुछ छोटी छोटी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। रिसेंटली एक वर्ड काफ़ी इंपॉर्टेंटली न्यूज़ रहा है, वो है इकोनॉमी में या आरबीआई के टर्म के पर्सपेक्टिव से। आठ अप्रैल को आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बेसिकली जो इंटरेस्ट रेट होती है उसके बारे में डिसाइड करती है। छः मेंबर की कमेटी होती है, तीन आरबीआई के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, तीन सरकार के होते हैं, गवर्नर साहब इसको चेयर करते हैं। हर दो महीने में इसकी मीटिंग होती है। तो यहाँ पर यह बताया गया कि एक वर्ड इस्तेमाल किया गया स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी। इसका मतलब ये है कि जो एक्सेस लिक्विडिटी है उसको ऑब्जर्व करने का काम किया जाएगा। एसडीएफ से एक एडिशनल टूल जो है वो एम्प्लॉय किया गया आरबीआई के द्वारा, जो एक्सेस लिक्विडिटी को एक्सेस करेगा, जिसमें 3.75% का एक एक तरीके से ओवरनाइट रेट्स को हाइक किया जा सकता है, इंक्रीज किया जा सकता है। इसके अलावा राइट हैंड साइड एक इन्फॉर्मेशन है जिसमें हमारी यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर इस टाइम पे वाशिंगटन डीसी के अंदर गई, जहां पर आईएमएफ, डब्ल्यूटीओ, इसके अलावा वर्ल्ड बैंक के जो लीडिंग ऑफिशियल उनके साथ कंसल्टेशन किया गया। भारत की तरफ से कहा गया कि भाई हमें स्पेशल टेंशन रिक्वायर के लिए रिक्वायरमेंट है, जो डिस्ट्रेस कंट्रीज़ है या कंट्रीज़ को जो स्ट्रेस फेस कर रही है, खासकर डेट स्ट्रेस, श्रीलंका को लेकर स्पेशल एफर्ट्स किए जाने चाहिए, इसके बारे में एक जानकारी दी गई है। इनके अलावा डब्ल्यूटीओ के जब डायरेक्टर जनरल नगोजी ओकोंजो इवेला इनसे उनकी बातचीत हुई तो उन्होंने कहा कि आज के टाइम पे यूक्रेन और रशिया कन्फ्लिक्ट की वजह से काफ़ी क्राइसिस है, खासकर ग्रेन के मामले में, एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट के मामले में। इसलिए डब्ल्यू टी ओ को जो रूल्स है उसके अंदर चेंजेस करने की रिक्वायरमेंट है, ताकि प्रॉपर कंसल्टेशन के थ्रू अगर ये चेंजेस होते हैं तो ये गेम चेंजर हो और भारत इन लोगों को या इन कंट्रीज़ को फूड सप्लाई कर पाए या एनर्जी सप्लाई कर पाए। इसके अलावा अगर आप देखेंगे, आपको पता होगा यूक्रेन और रशिया के कन्फ्लिक्ट की वजह से बहुत सारी कंट्री जो वीट यानी गेहूं के लिए काफ़ी डिपेंड करती थी, किसके ऊपर, इन कंट्रीज़ के ऊपर, यूक्रेन और रशिया पर। अब वो अल्टरनेट ढूंढ रही है इंडिया में। बहुत सारी कंट्री, 20 से ज़्यादा कंट्री जो मेजर कंट्री है वो इंडिया को लिख चुकी है कि हमें वीट चाहिए यानी गेहूं की रिक्वायरमेंट है। खासकर इजिप्ट जिसकी ओवरऑल रिक्वायरमेंट जो 80% से ज़्यादा वो इम्पोर्ट पर डिपेंड करती है, तो इसको लेकर डिस्कशन किया गया। इसके अलावा अगर आप इसके अलावा इस पेज पे अगर आप देखें, बहुत छोटी सी लेकिन इंपॉर्टेंट एक इन्फॉर्मेशन, यूरोपियन यूनियन और के बीच में एक तरीके से कंसल्टेशन हुआ है कि गूगल, मेटा और बहुत सारी जो मेगा जायंट कंपनी है इनको इलीगल कंटेंट को जो कर्व करना पड़ेगा और उसको लेकर एक रूल डिजिटल सर्विस एक्ट जो है वो ये आपको देखने को मिलेगा। और सेकंड इस तरह का ये इनिशिएटिव है, ये एक कंसल्टेशन के थ्रू मेंशन किया गया। और यहाँ पर ये बताया कि जितनी भी टेक जो जायंट है या जितनी भी कंपनीज है, मेजर कंपनीज, उनको ये फॉलो करना पड़ेगा, जितने भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, कि इलीगल कंटेंट को वो करब करें, काउंटर करें और उसको लेकर ऑनलाइन रूल्स जो वो मेंशन किए गए हैं। कई बार UPSC में डायरेक्ट सवाल आ जाते हैं कि इस तरह का टॉपिक कहाँ पर किस एरिया के अंदर न्यूज़ में रहता है, तो डिजिटल सर्विस एक्ट को लेकर एक एग्रीमेंट जो वो यहाँ पर हुआ, उसी के बारे में यहाँ पर मेंशन किया गया। जहाँ तक वर्ल्ड अफेयर की बात है, वर्ल्ड अफेयर में पर्टिकुलर कोई ऐसी न्यूज़ नहीं है, कुछ छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन आपको नजर आएगी। For example World Bank IMF ने कहा कि हमें फूड सिक्योरिटी को लेकर जो इश्यूज़ है उसको एड्रेस करने की रिक्वायरमेंट है, इसके बारे में बताया गया। बाकी पर्टिकुलर यहाँ पर कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं जो एग्जाम परस्पेक्टिव से डिस्कशन करें। तो इंडियन एक्सप्रेस में आज की जो इंडियन एक्सप्रेस है उसमें फ़िलहाल इतना ही। धन्यवाद, जय हिंद।